किसान आंदोलन को लगभग आठ महीने हो गए हैं और इस आंदोलन मुझो एक चर्चित चहरा बन गए हैं वो हैं राकेश टिक्याती हूँ तो वह किसान है पर अब एक हस्ती से बन गए हैं बहुत स्वागत आपका आज सक्पर राकेश जी आठ महीना हो गया है कब तक और जा मारे वो तो काम सरकार को करना जब तक कानून वापसी नहीं होगे तो घर वापसी नहीं होगी शांती पून तरीके साम अपना अंदोलन चलाते रहेंगे आप लोग की तो इस बीच बहुत बार बातचीत हुई है ग्यारा दोर की बातचीत हुई है कुछ बातचीत में हल नह does crime गोऊने Deputy गानुन नहीं के पक्राइज बनाना चाहती हैैं किसानों की फ्रस्ट्लें आध्र अथि रेट में लूटना चाहती हैं। देशो मुआ मिला यह पोलिषी कृम किसान गांडोलन नहीं। यह तो እ लेशो सो कृम करें कorn 시간 अंधोलनर riktig ora बिजले की पॉलीसी आ रही तो यह इस में तो सब लोग मारे जाएंगे बहुत बुरा हाल देश समा हुआ है किस सरकार लगातार कह रही है कि कानून तो किसानों के हक में है अच्छा हमारे ले कानून बना रहे हमारे एकमर हमें पता नहीं और हम उन्हों क्या करे हाथ जोड़ ले निहें रहे है उनको हमको एक साल भर का चेक देढ़ डबल पैसे का डेट गुनादेतो विय दो गुना कह रहे हम डेट गुना कह रहे अभी राहूल गांधी संसक्त grateful से कैसे देख रहे हcji आई। सब संसर टेक्टर साहेंगे टेक्टर से कोई टेंक है के नहीं जा सकता टेक्टर पार्लेमेंट में भी जाएगा अगर टेक्टर पार्लेमेंट में जाना से गया तो जाएंगे पार्लेमेंट में टेक्टर से चलागे टेक्टर तो एक साही चीज है देश को अन देता है पूरी दुनिया ट्रैक्टर परलियमेंट जाने से क्या मतलब है कहा पुछा हुए नुक्सान हो चायना के बोटरू पर आता है जमान के ट्रेक्टर चलाता है राजनिता कर रहे हैं यह कौन सा ट्रेक्टर है ये चाहिना वाला टैंक को अलट रहें? ना ना ये फसल जो अतने वड़ा है, आंदर तो यह यह चलता है और जो आंदोलन है आपका, जिसे यूपी में आप आए हैं, लखनवु में आए हैं, स्टेट कैपिटल में, क्या उचित्ति हैं आने का? अजया हम यहाँ के रहने वाल कर शूनाव है रहने वाल हैं यहाँ पर चार साल से कंड़े का रेट नहीं ही आ रहाँ का किसान बर्बाद हो गया मक्का की खरीद नहीं हो रही ग्याओं के खरीद नहीं होरी, फसले आधे रेट में विक्री है, बिजली पूरे देश में सबसे महेंगी हैं, ऐसा क्या आया के लखनों में नहीं आ सकते हैं, कोई पापंदी यह लखनों में. योगी अधिते ना तो कहते हैं कि वर्चुली हमने किसानों को सब जो है दिया है, वे टाइम्स अपको गेहूं का रेट वगएरा मिल रहा है. आपके साथ भारी संक्या में किसान भी आये हैं, क्या अभी तक वेस्ट यूपी भी आप लोग के ज़्यादा प्रोटेस्ट वगएरा रहा था, क्या कुछ प्लाइनिंग है क्या इस तरफ भी करनेंगे? इसको भी दिल्ली बनाएंगे लखनाओं को भी, आज चारू तरफ तक घेरगार का बट्रेंगे, वो टाइम भी आपको जब इसको भी घेरेंगे, देश की राजधानियों को दिल्ली बनाना पड़ागा, जो स्टेट की राजधानिया हैं, धेरे धेरे ऐसे प्रोटेस्ट उसको भी आज हो, दो साल में, कभी भी हो, तो बात तो करनी पड़े, ट्रेन नहीं चल रही, ट्रेन रोक लखी नहीं, तो भीड़ तो यहां की भी बहुत दर जाती है, अभी भी जा रही हैं, बहुत लोग जा रहे, कब बनाएंगे आब दिल्ली लखनों, लखनों को दिल् कहा कि अब कि आप लखनों आएंवा destroy कौनसी बीजेपी नेटाश इने को नसे वśmy नच्ट ऌशण होा इनली एक बीजेपी वाँ है एक बीजेपी ने ने बढ़ती कर रहे हैं उनको भीजेपी की फुल बहुत में का नहीं पता तो कौन से वाल इन नहीं है इनके तो नेता तो अंदर बंध है मकानूं में वे बोल नहीं सकते या बीजेपी और उससे थोड़ा कोई हमारे उसने किन पर कभजा कर लिया, इनके जो बड़े लिडर थे वे हाउस एरेस्टिंग करवा दिये, वे ब्यान नहीं दे सकते होई, तो कौन सी बीजेपी के कौन निर्ता बात कर रहे है, बीजेपी तो देश में ही नहीं, वो तो काग्जू पर रहेगी अपना पर्चे बनाऊ राकेष्ट कैत कि आज राजधानी लकनों में विजिट क्या संदेश है? वहां दोलन चला करना टेक में तो वहां की सरकार ने बिजली किसानों को फिरी कर दी, आठ गंटे, आठ गंटे फिरी देते हैं वे किसानों को बिजली, यहां पर उसका पैसा लेते हैं, ताइमिंग को लेकर सवाल उठा रहे हैं, कि आप अभी ही लखनों क्यों आए, पहले जिस भाषा में समझता होगा जिस भाषा को अब चुनावी भाषा समझे तो इनको चुनावी भाषा में इनको दवाई दी जागी। यह जंग आपको किसान रह करी लड़नी है पॉलिटिकल पाल्टी में आके नहीं ना उसमें क्या करें जाएगा आई तो बहुत पाल्टी बन दी तो साथ सो पाल्टी का रिस्ट्रेशन करवा रहा है कि लड़ दो जिसको लड़ना भाई सबसे ज्यादा किस पाल्टी ने आपके हिसाब से किसानों के लिए काम किया आंदोलन मुमेंट अगर ठीक रहेगा तो पाल्टी ठीक काम करेगी पाल्टी ने सरकारे काम करती है पाल्टी कोई काम ने करती है और मुमेंट अगर कमजोर रहेगा तो सरकारे हावी हो जाती है तो देश में आंदोलन मजबूत रहना चीज़ा है किसकी सरकार में सबसे ज़ञाहण है और किसकी सरकार में सबसे ज़्यादा अहित हुआ है? पूर तो कमझोर है नी उमर भी दुन्न से कम होगी इनको तो लंबी राजनीती करनी है तो कम स्वेश्व सो रुपी रेट बढ़ाना चाहिए गन्य का जो भुगतान रुका है वो भी दिलवाना चाहिए आलू का किसान भी पूरा बरबात हो गया है उसका भी वो करना चाहिए हो नहीं ना और दिगारी बहकात तेहन को एक फोटो बड़ी वाइरल हुई एसी वाली आपकी एसी तो भई मिझे ये बता दो किसके घर में इसी नहीं लग रहा जो बता दो एसी एक यंत्र है वो टेंप प्रेशर कंट्रोल करने का सिस्टम है वो प्रेश कलब एक बना रख्या मने महां पे प्रेश के वैट्री के एक वैवस्ता है वहां पर मुझे उसमें गाजीपूर पोडर पर किसान करांती गेट परेस से बात करके हम भी प्रेस के ओफिस में लेट गें अगर प्रेस के सामने उनके लेट ना उनके उस पर गुना है तो बहुत बताओ तो प्रेस का वह है ओफिस उसके अगर एसी का फोट्टो खेंच लि पहले तो अपने घर में लिटाएं अपने उपीज में अगजी ये रेस्ट रूम है यह मैं लेडियो फेर पोट्रो कहेंच लिया तो कौन सी बढ़िया बात है भई अधाय जाल रहा है कि किसान अंदोलन जो है उस बीच में कर रहे हैं अधाये हैं जुनाव है बाइसने बिदान सबाका जो इंद आंदोलन आपका चल रहा है यूपी भर में अब लखनो को विया फोकल पॉइंट बनाने वाले हैं असर पड़ेगा को चुनाव किया पता हम को चुनाव लड़ने आ रहे हैं हम तो अपनी बात कहेंगे जनता के बीछे में यहाँ पर मिटिंगे करेंगे पांच सितमबर से मुझे फनकर में बड़ी पंचात होगी उसके बाद में पूरे जिलेवाइज मंडलवाइज चीत करेंगे जनता खुस होगे इनको वोट देदेगी नाराज होगी नहीं देने कि हमें क्या बता कोण किस कोट देगा कुछ ऐसे तत्व भी आपके अंदोलन में आये आपने भी देखा जो मतलब शायद नहीं आते तो बेतर था कौन को नाए जैसे नाम थे जैसे कि जो ज चुनाव की बात थोत हो रही है यहाँ पर आपने जैसे कहा कि आप लखनव को अगला दिल्ली बनाने की प्लानिंग कर रहे हो कब तक माना जाए देख लिए हो तो प्लान बढ़नेगी आप बढ़नेगी प्लान